अध्याय चवदा स्वतंत्र भारत में लोकतंत्र और राजनेतिक संस्थाओं की कारिप्रणाली भारतियों ने बिटिश राषन के विरुद्ध आजादी की लड़ाई लड़ी तो हमने लोकतंत्रिक मुल्यों को अपना आधार बनाया सन 1947 में आजादी मिली तो हमने इनी मुल्यों के अंतरगत देश का धाचा तयार करने का कारिप्रारंब किया इस प्रक्रिया को सम्विधान निर्माण की प्रक्रिया कहते हैं इस प्रकार सम्विधान देश की शाषन व्यवस्था के आधार भूत नियमों और सिध्धानतों का एक संग्र होता है हर देश अपनी आवशक्ताओं व परिस्थितियों के अनुसार अपने सम्विधान का निर्माण करता है सम्विधान में एक साथ कई लक्षों को पूरा करने का प्रयास किया गया था इन लक्षों में लोगतंत्र को क्रियाशील व जीवन्त बनाना देश का राजनैतिक रूप में एकी करन करना तथा बड़े पैमाने पर ऐसे ढाचे को निर्मित वमजबूत करना था जिनके द्वारा आवश्यक, सामाजिक और आर्थिक बदलाव सुनिश्चित किया जा सके इन लक्षों के प्राप्ती के लिए समुचित धाचों को बहुत कम समय में आकार दे कर उन्हें क्रियाशील बनाना नौ स्वतंत्र देश के लिए चुनोती भरा काम था स्वतंत्रता प्राप्ती के बाद भारत के लोगों को यह साबित करना था कि वे अपनी एक्ता और अखंडता को बना कर रखते हुए ना केवल लोकतांत्रिक धंग से काम कर सकते हैं अपितु देश में व्यापक आर्थिक और सामाजिक बदलाव भी ला सकते हैं अब हम भारत के लोकतांत्रिक व्यवस्था को समझने के लिए निम्नांकित घटनाओ का विसलेशन करेंगे 14.1 पहला आमचुनाओ 1952 भारत के नए सम्विधान के अनुसार पहले आमचुनाओ आयोजित करना भारतिय लोकतंत्र की इस्थिर्ता और सफलता के लिए महत्तपूर्ण चुनाओती था हाला कि हमारा सम्विधान 1950 में ही लागू हो गया था लेकिन पहला आमचुनाओ 1952 में संपन्य हुआ लगभग 18 करोड लोगों को मतदान करना था इसके लिए बहुत सारी तयारियों की जरूरत थी भारत में पहली बार हर वैस्क महिला और पुरुष को चुनाओं में मतदान करने का अधिकार मिला था सबसे पहले सभी मतदाताओं की सूची तयार करना था भारत के भगौलिक विस्तार और यातायात की समस्याओं को देखते हुए यह आसान काम नहीं था मतदाताओं को सूचना की प्रक्रिया समझाना और उन्हें मतदान के लिए तयार करना था और सुधूर अंचलों में भी मतदान के इंद्र इस्थापित करके चुनाओं अधिकारियों को तैनात करना था देश के 85 प्रतिशत लोग निरक्षर थे वे कैसे उमिद्वारों के नामों को पहचान कर सही तरीके से मतदान कर सकते थे चुनाओं आयोग ने ऐसे में एक नवाचार किया मतपत्र में उमिद्वारों को अलग-अलग चिन्धू के द्वारा दिखाया गया प्रतेक उमिद्वार के लिए अलग बक्सा रखा गया और मतदाता को अपनी पसंद के उमिद्वार का वोट उस उमिद्वार के लिए निर्धारित बक्से में डालना था पहला आम चुनाओ, खास बातें पहली बार व्यस्क मताधिकार प्रणाली का इस्तमाल करके देश के सभी नागरिकों को वोट देने का मौका मिला सरकार ने सुदुर ग्रामीर शेत्रों तक मतदान केंद्रों की व्यवस्था की, सारे राजियों की विधान सभा के चुनाओ भी लोग सभा के साथी संपन्न हुए इस समय कुल सत्रा करोड मतदाता पंजिकृत किये गये, जिनमें 85 प्रतिशत निरक्षर थे लगभग 2,24,000 मतदान केंद्र बनाये गये थे, करीब प्रतिएक 1000 व्यक्तियों पर एक मतदान केंद्र बनाया गया था लगभग 10,000,000 अधिकारियों को चुनाओ की प्रक्रिया में तैनात किया गया था चुनाओं की व्यवस्थाएं जिन इलाकों में परदा प्रता पर सक्ति से पालन होता था उन इलाकों में महिलाओं के लिए अलग से मतदान केंद्र बनाये गये थे इन केंद्रों पर केवल महिला कर्मचारी तैनात थे अजमेर के एक मतदान केंद्र पर पूरी तरह से ढखे हुए रत में बैठ कर एक महिला आई उसका सारा शरीर मखमली कपड़े से ढखा हुआ था केवल एक उंगली ही दिखाई दे रही थी जो कि मतदान करने से पहले स्याही का निशान लगाने के लिए अनिवारे थी प्राप्त हुई कि उस गाओं के लोग एक दिन की लंबी यात्रा करके अपने मतदान केंद्र तक पहुँचे उन्होंने रात अलाओं के सामने नाचते गाते हुए बिताई सूरज निकलते ही वे एक जुलूस के शकल में कतार बद्ध होकर मतदान केंद्र की तरफ बढ़े चुनाओं में किसका समर्थन किया जाए और किसका नहीं एक गाओं के लोगों ने इस मसले का अलग हल निकाला उन्होंने दोनों उमिद्वारों की तरफ से एक एक पहलवान को चुन कर उनके बीच कुष्टी का आयोजन किया वे इस बात पर सहमत हो गए कि इनमें से जिस उमिद्वार का पहलवान जीतेगा गाओं के सारे लोग उसी को वोट देंगे कुल मिलाकर पहला आम चुनाओ आप प्रत्याशित रूप से सफल रहा मतदाता सूची में से 46 प्रतिशत लोगों ने मतदान किया महिला मतदाताओं में से लगभग 40 प्रतिशत ने वोट दिया पहले चुनाओं में जवाहर लाल नहरू के नित्रुत वालिक कॉंग्रेस को भारी बहुमत मिला पंडित जवाहर लाल नहरू देश के प्रधान मंत्री बने अधिकांश राजियों में भी कॉंग्रेस की ही सरकारे बनी लेकिन गैर कॉंग्रेस दलों ने भी काफी जनसमर्थन पाया इनमें कम्यूनिस्ट पार्टी, समाजवादी पार्टी, जनसंग वर शेत्रिय पार्टियां शामिल थी इस प्रकार स्वतंत्र भारत ने बहुदलिय लोकतंत्र की ओर पहला और प्रभावी कदम रखा